जय हिंद दोस्तों, जितने Radio operator की तैयारी कर रहे हो उनके लिए मेन इंपॉर्टेंट वीडियो है। देखिए, आपका exam जब भी होने वाला है, ठीक है, टेंडर का जो भी चीज़ है प्रक्रिया वो सब सब कुछ हटा दीजिए आप। मैं अपने तरफ से आप लोग के लिए एक Motivation समझ लीजिए, चाहे जो भी समझ लीजिए, तैयारी जो सिंसियरली कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है कि आप अपने हिसाब से ये मान के चलिए कि आपका exam Oct में होने वाला है, ठीक है, अगस्त और सितंबर दो महीना, चाहे वो नवंबर में हो चाहे दिसंबर, लेकिन अपने आप को एक टारगेट दीजिए ताकि आपको ये पता चले कि आपका exam का तैयारी का लेवल क्या है। क्योंकि जितना डिले हो रहा है उतना ही मेहनत और उतनी ही कंपटीशन बढ़ रही है, इतना याद रखिए। जिनका कम, सपोज कीजिए अगर छः महीना पहले exam होता, जिनकी तैयारी नहीं थी वो तो अब तैयारी कर चुके होंगे, कंपटीशन बढ़ गया ना। सीट पे <clears throat> जहाँ पे एक सीट पे एग्जाम्पल के तौर पे पांच लोग थे, जिसमें से तीन लोग स्ट्रांग थे, दो लोग कमजोर थे, अब तो वो हो सकता है कि पांचों पांचों स्ट्रांग हो, अब उनमें से आपको बेस्ट निकल के उस सीट के लिए फाइट करनी है। इसलिए मेरा ये मानना है कि आप जो भी अपनी तैयारी कर रहे हो, इस दो महीने को टारगेट ये मान के चलो कि आपका exam होने वाला है और उसमें क्या गलती करनी है क्या नहीं गलती करनी है, इस चीज को भी ध्यान रखें, ठीक है। तो बाकी जितने लोग हैं कमेंट करेंगे exam कब होगा, क्या होगा, कैसे होगा, वो सब कुछ हटाओ, मेन अपना फोकस करिए। जितने सिंसियरली तैयारी कर रहे हो, जिनको सच में ये चाहिए post radio operator, head operator, assistant operator, क्योंकि बहुत अच्छी पोस्ट है। कहावत है ना, चिड़िया चुग गई खेत फिर क्या करोगे, वही वाला हालत हो जाएगा अगर एक बार निकल गई है exam. कि जब भर्ती बोर्ड काम करने पे आती है ना, तुरंत तुरंत आपका exam कराएगी, मेडिकल कराएगी, सब कुछ कराएगी, और आपका 2024 इलेक्शन से पहले सब कुछ होना ही है, आप लोग ट्रेनिंग में भी जा सकते हो। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए आप। डिले हो रहा है, किसी पर्पज से डिले हो रहा है, उनके पास भी कोई रीज़न होगा, तो ये सब बातें हटाते हैं, पहले मेन मुद्दे पे आते हैं। देखिए, पहले बात कि आपका सिलेबस जो है Hindi, maths, GK GS, reasoning, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है अपना हिंदी। रीजनिंग का पार्ट ज़्यादा है क्योंकि मैथ्स का पार्ट कम है, रीजनिंग का पार्ट ज़्यादा है, और साइंस। ये तीन चीज़ें जो आपको स्ट्रॉन्ग करनी है, जो आपकी नंबर बढ़ाएगी। आपका निगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको पहले पता है, ठीक है। ईच सब्जेक्ट में लाना है क्राइटेरिया जो सब्जेक्ट का वो भी पता है आपको। अब एक और बात मैं मानता हूँ कि इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था सब्जेक्ट के ऊपर, बुक्स के ऊपर, अगर वो लोग नहीं देखे हैं तो जरूर जाके देखें। उनमें मैंने बताया था, अभी भी बता रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जितने लोग हैं प्रीवियस ईयर का UPSI का पेपर वो लगा चुके हैं, ठीक है, और बहुत जगह मॉक टेस्ट अपना लगा रहे हैं। ये वीडियो बनाने का एक ही मोटिव है कि आप अपना जो भी सब्जेक्ट का है, Hindi, maths, GK GS, reasoning, ये वापस से कंटिन्यू स्टार्ट कीजिए और इसको सिलेबस रिवाइज कीजिए। रिवीजन, ये दो महीने में आप रिवीजन वाला पार्ट से चलिए कि आप ये मान के चलिए कि आपका exam Oct में होने वाला है, ठीक है। अब इसमें ऑफेंस मत करना कि Oct में नहीं होगा, नवंबर में नहीं होगा। मैं बस आपको बता रहा हूँ जो सिंसियरली तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कि आप मानिए कि मेरे पास सिक्सटी डेज है, सिक्सटी डेज में आप क्या क्या कर सकते हो, समझ रहे हैं। हो सकता है आपका exam Oct में हो जाए, तो आप क्या करोगे? इसलिए मैंने ये चीज़ अपने सोचा और आपको बताया कि जो मैं खुद करता था कि मेरा exam मैं मान लेता था कि मैं, मेरा exam इस टाइम पर होने वाला है, तो उससे पंद्रह दिन पहले से तैयारी ऐसे करता था, तो इसलिए मुझे लगा ये चीज़ आप लोग के लिए बताना जरूरी है। दूसरी चीज़, आप कितने घंटे पढ़ते हो? अगर आप तीन घंटे पढ़ते हो, चार घंटे पढ़ते हो, तो आप उस पढ़ने के टाइमिंग को बढ़ाइए। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? मैं कहना चाह रहा हूँ कि इस दो महीने में आप अपना सब कुछ भूल जाइए, आप लग जाइए exam में। आप अपने मॉक टेस्ट दे रहे हैं, ऑनलाइन दे रहे हैं, उसको बढ़ाइए, इंप्रूव कीजिए, तो आपको खुद लगेगा, कॉन्फिडेंस आएगा। तो आप अपने आप से झूठ नहीं बोल पाओगे कि मेरा इस exam में नहीं हो पाएगा या फिर मेरा exam में इस वजह से रह गया। जो भी हो, आप अपना सोचोगे कि मैंने हंड्रेड परसेंट दिया है। सिंपल सी बात है। जो हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं वो कम से कम सब काम क्रिया हटा के छः घंटा मिनिमम कम से कम अपने आप को समय दे पढ़ने का। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स लगाएं, सिलेबस रिवाइज करें, जो भी है हिंदी, जीके, जीएस, साइंस, सारे सिलेबस रिवाइज करें। रीजनिंग पे ज़्यादा फोकस करें। मैंने ये भी चीज़ें आपको बता दी कौन सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करनी है, टाइम कहाँ नहीं देना है, ठीक है। जो सब्जेक्ट आपको लेंदी लग रहा है पहले उसको मत पढ़िए, जो आपका इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है पहले उससे स्टार्ट कीजिए रिवीजन। आपको मजा भी आएगा, दिमाग में लगेगा कि हाँ ये सब्जेक्ट, जो चैप्टर आपको इंटरेस्टिंग है वो स्टार्ट कीजिए, सीरियल वाइज मत स्टार्ट कीजिएगा, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर ऐसे मत स्टार्ट कीजिए। दूसरी चीज़ क्या करनी है, जो आप लोग, मैं अपने टाइम पे करता था, पढ़ते समय आप क्वेश्चन जो आता होगा वो सर्कल कर देते हो कि अभी नहीं कर पाऊंगा या फिर नहीं आ रहा है, बाद में करूंगा किसी दिन। वैसे वैसे क्वेश्चन छाटिए जो आपको हार्ड लग रहे होंगे उस टाइम पे, क्योंकि आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया, आपने पढ़ लिया, आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो, प्रीवियस ईयर पेपर लगा रहे हो, तो ऑब्वियसली बात है आपकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी होगी। तो आप उस क्वेश्चन को आप वापस से टच कीजिए, छुइए, देखिए कि क्या ये अब मेरे से सॉल्व हो पा रहा है कि नहीं। क्योंकि बहुत बार होता है जो हम क्वेश्चन छोड़ के जाते हैं कि यार नहीं आएगा इस टाइप का क्वेश्चन, वही आ जाता है exam में। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज, हाइब्रिड मोड में exam होने वाला आपको भी पता है, ठीक है। तो इसका तो अभी कुछ नहीं है सोल्यूशन, लेकिन मेरे हिसाब से आप इस चीज़ का प्रैक्टिस कीजिए। मैं अपने तरफ से सोच के बता रहा हूँ कि आप क्वेश्चन देखिए ऑनलाइन और अपने ऑफलाइन में ओ एम आर सीट पे, मतलब उसमें डालने के बाद ओ एम आर सीट में भी सर्कल कीजिए, अपने से खुद से बनाइए ओ एम आर सीट और सर्कल कीजिए, एक नंबर दो नंबर लिखिए उसको एटलीस्ट, क्योंकि जो वहां पे पेपर आएगा ऑनलाइन पेपर आएगा, ऑफलाइन आपको सर्कल करना रहेगा, तो उसका प्रैक्टिस कीजिए, सर्कल गोल गोल करने का प्रैक्टिस कीजिए, ताकि आपकी टाइमिंग पता चले कि आप कितने क्वेश्चन, सपोज कीजिए आप ऑनलाइन टेस्ट लगा रहे हो, आप ऑनलाइन आंसर दे रहे हो, तो उसमें आपकी टाइमिंग सही है, लेकिन इसका प्रैक्टिस कीजिए कि आप ऑनलाइन पेपर देखिए और ऑफलाइन में सर्कल कीजिए, लिख दीजिए सेकंड ऑप्शन सर्कल कीजिए, थर्ड ऑप्शन सेकंड सर्कल कीजिए, इसका प्रैक्टिस कीजिए, उससे आपकी टाइमिंग में फर्क पड़ेगा स्टार्टिंग में। लेकिन जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे तो उस exam में आपका, आपको भी पता है कि एक मिनट दो मिनट से बहुत सारे स्टूडेंट सेलेक्ट भी होते हैं और डिस्क्वालीफाई भी होते हैं नंबर से भी। ये चीज़ आपको प्रैक्टिस करनी है। यही मैं बोल रहा हूँ कि ये वीडियो बनाने का एक ही मोटिव है, जितने लोग सिंसियरली तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है। Radio operator, head operator असिस्टेंट operator के लिए कि भाई आप अगर आपकी तैयारी अच्छी चल रही है तो आप अपना मान के चलिए दो महीने में exam होने वाला है, उस हिसाब से आप तैयारी कीजिए, चाहे वो अक्टूबर में हो, नवंबर में, दिसंबर में हो, नहीं पता, लेकिन जब भी आपका होगा सिक्सटी डेज अपने आप को टारगेट दीजिए। मैं ये करता था वो चीज़, और जो गलतियाँ दोहराते थे उसको ना दोहराए, ये चीज़ है। अगर आपने कोई एक बुक है जिसको एक बार दो बार ख़त्म कर दिया है तो उसको तीसरी बार एक बार और रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि मैंने बोला ना मान के चलो कि exam होने वाला है, तीसरी बार उसको रिवाइज कीजिए जो भी आपके पास बुक्स है। अगर आपका बहुत अच्छा चल रहा है, तीस दिन के अंदर सारा रिवीजन हो रहा है, तो अच्छे से कोई और अच्छे क्वेश्चन खोजने की कोशिश कीजिए, मॉक टेस्ट है। आपकी कितनी तैयारी चल रही है, कौन सा सब्जेक्ट कम कमज़ोर है, उसका जरूर कमेंट कीजिए, ताकि मैं आपको उस वीडियो बनाकर उसको समझाने की कोशिश करूं कि उस सब्जेक्ट में क्या आप कम, कमज़ोर पड़ रहा है, क्या आपकी कमी पड़ रही है। इस समय जो जहां से क्वेश्चन मिले, अपने आपके फ्रेंड सर्कल भी होंगे, बहुत से लोग तैयारी कर रहे होंगे, मिल के प्रैक्टिस करो, मिल के क्वेश्चंस लगाओ, डिस्कस करो, ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं। तो मेन यही वीडियो था आपको Motivation के लिए। मैंने already U UP radio operator, head operator, assistant operator, salary से रिलेटेड, Job profile से रिलेटेड तीन तीन वीडियो बना के रखा है, वो आप देखो, आपको Motivation मिलेगा। Motivation का वीडियो बना के रखा है, बुक्स की वीडियो बना दी है। अगर आपको फिर भी अगर कोई चीज़ की कमेंट लग रही है तो आप बिल्कुल कमेंट करें। बार बार एक ही चीज़ नहीं, कब exam होगा कब exam होगा, कोई मतलब नहीं है। अच्छे कमेंट आते हैं तो मैं उनको जरूर रिप्लाई करता हूँ। आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा अगर मैं रिप्लाई करता हूँ मैक्सिमम, आप ये इंस्टाग्राम की आईडी है, आप उस पर फॉलो कर लो, आप उस पर कमेंट करोगे, अपनी कुछ चीज़ें हैं तो मैं उसको जरूर लुकआउट करता हूँ, उस पर चीज़ें बताने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो बिल्कुल तैयारी करते रहो जितने तैयारी करने वाले हैं दोस्तों, ऑल the best सबके लिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद।